Hello friends, welcome back. स्वागत है आपका International Relations के इंटरेस्टिंग टॉपिक। लगातार कई सालों से मैं कहूंगा इस टसल के बारे में आप सुन रहे होंगे। आज के इस छोटे शॉर्ट टॉपिक से आज थोड़ा सा ब्रीफिंग हम आपकी करेंगे रशिया और यूक्रेन की जो अभी की टेंशन टसल 2014 के बाद फिर से रिवाइव हो रही है, क्या एग्जैक्टली है ये, क्या रीजन है और कैसे एक कंट्री जो एक तरफ रशिया और एक तरफ यूरोप के बीच में फंसा हुआ है, इन दोनों मेजर पावर सेंटर्स के पावर टसल में फंसकर रह गया है। 2014 की टसल का भी यही रीजन था और अभी जो रशिया का मिलिट्री बिल्डअप देखा जा रहा है यूक्रेन के बॉर्डर्स पे, जिसको लेके यूरोप, अमेरिका और बाकी ग्लोबल ऑर्डर भी चिंतित है, इस सिचुएशन को थोड़ा सा डिटेल में एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले टॉपिक न्यूज में क्यों बना रहा, यूक्रेन का कहना है कि रशिया ने उसके बॉर्डर्स पे 90,000 से भी ज्यादा ट्रुप्स को इकट्ठा कर लिया है और यूएस हो या यूके हो, उनकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स सजेस्ट करती हैं कि हो सकता है कि अगले महीने दो महीने में रशिया यूक्रेन के ऊपर अटैक कर दे। इस वजह से रशिया और यूक्रेन के बीच में जो टेंशंस लगातार बन रही थी और 2014 में रशिया ने यूक्रेन से क्रीमिया को अनेक्स कर लिया था, अपने कब्जे में कर लिया था, उसके बाद ये सेकंड बिगेस्ट डेवलपमेंट के रूप में देखा जा रहा है। समझने की कोशिश करते हैं प्रॉब्लम एक्चुअली है क्या। और मैं कहूंगा अगर आप इस मैप को देखेंगे तो कई बार ऐसा होता है कि ज्योग्राफी डिफाइंस योर पॉलिटिक्स, इसीलिए वर्ड है Geopolitics, क्योंकि कहीं ना कहीं ज्योग्राफी मतलब आप कहां लोकेटेड हैं, कहां सिचुएटेड हैं, उस वजह से बाकी पार्टीज का और आपका खुद का किस तरह का इंटरेस्ट होगा वो डिफाइन होना शुरू हो जाता है। जैसे इस मैप में आप देखेंगे, नॉर्थ में रशिया, नॉर्थ वेस्ट में बेलारूस जो कि रशिया का बहुत क्लोज अलाय है, और अगर थोड़ा सा साउथ में आएंगे आप तो यूक्रेन। और जैसे ही यूक्रेन के बॉर्डर्स खत्म होंगे क्या शुरू हो जाएगा, यूरोपियन यूनियन। और इस वजह से यूरोपियन यूनियन और रशिया, या मैं कहूंगा वेस्टर्न वर्ल्ड, वेस्टर्न वर्ल्ड मतलब नॉर्थ अमेरिका या USA plus European Union, western world और रशिया कई डिकेड से एक दूसरे के हमेशा से राइवल्स रहे हैं, दुश्मन रहे हैं। और इन दोनों की दुश्मनी में या नेशनल इंटरेस्ट के बीच में फंस गया है ये छोटा सा कंट्री यूक्रेन। रशिया चाहता है कि यूक्रेन रशिया के इन्फ्लुएंस में रहे, यूरोपियन यूनियन और अमेरिका चाहते हैं कि यूक्रेन यूरोपियन यूनियन ब्लॉक और रशिया के बीच में एक बफर की तरह काम करता है, तो यूक्रेन के ऊपर यूरोपियन यूनियन और वेस्टर्न वर्ल्ड का ज्यादा इंफ्लुएंस रहे।
बेलारूस और यूक्रेन दोनों ही पहले किसका पार्ट हुआ करते थे? USSR का, सोवियत यूनियन का। और 91-92 में USSR के ब्रेकडाउन से पहले जो USSR था, जिसको सोवियत यूनियन कहा जाता था, उसमें रशिया सबसे पावरफुल रिपब्लिक हुआ करता था और रशिया के बाद यूक्रेन दूसरा सबसे पावरफुल रिपब्लिक हुआ करता था। लेकिन जब USSR ब्रेकडाउन हुआ, ये कंट्रीज इंडिपेंडेंट हुए, Belarus, Ukraine etcetera. Belarus Russia के साथ बहुत क्लोज अलाई बना हुआ है। जो बेलारूस पोलैंड डिस्प्यूट है या टसल है, कंफ्लिक्ट है, जिसके बारे में हमने एक डिटेल लेक्चर डिलीवर किया, जिसको आप International Relations की प्लेलिस्ट में जाके फिर से देख सकते हैं, उसमें हमने देखा कि बेलारूस को रशिया लगातार सपोर्ट करता हुआ आ रहा है। वही पोलैंड और यूरोपियन यूनियन दूसरी तरफ है। आज के टसल में रशिया, बेलारूस एक तरफ और यूक्रेन, यूरोपियन यूनियन और अमेरिका दूसरी तरफ। यूक्रेन का कहना है कि रशिया ने 90,000 से भी ज्यादा ट्रुप्स को अपने बॉर्डर पे इकट्ठा कर लिया है, अमास कर लिया है। यूक्रेन का कहना है कि रशिया ने ये 90,000 से ज्यादा जो ट्रुप्स मेरे बॉर्डर पे इकट्ठा किए हैं, 2014 के रिपीट जैसा दिखाई देता है। और यही बात यूएस हो या यूके हो, दोनों की इंटेलिजेंस भी सजेस्ट करती है कि इतना बड़ा ट्रुप्स का जमावड़ा सिर्फ इस वजह से ही देखा जा सकता है कि हो सकता है अगले महीने दो महीने में रशिया प्लान कर रहा हो यूक्रेन को फिर से अटैक करके उसके कुछ पार्ट को फिर से अनेक्स करने का। अगर आप इस मैप में देखेंगे और इस मैप में अगर आप साउथ ईस्ट कॉर्नर में जो डार्क ग्रीन जोन है, जो कि क्रीमिया है, जो पहले यूक्रेन का पार्ट हुआ करता था, जिसको रशिया ने 2014 के इन्वेजन के बाद अनेक्स कर लिया, तो इस वजह से यूक्रेन एक तरफ से रशियन ट्रूप से घिर गया है और दूसरी तरफ बेलारूस और तीसरी तरफ पूरा का पूरा यूरोपियन यूनियन। अभी क्या प्रोवोकेशन है, अभी जो प्रोवोकेशन है या अभी क्या चिंगारी है, वो इस मैप से आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएगी। रशिया इस बात से लेके खुश नहीं है कि यूएस और यूरोपियन यूनियन दोनों कोशिश कर रहे हैं कि यूक्रेन को यूएस लेड जो मिलिट्री अलायंस है नेटो, उसका पार्ट बना लिया जाए। और इसकी पूरी इंटेंशन यही है कि अगर यूक्रेन नेटो का पार्ट बन जाएगा तो इस तरीके से रशिया को हम यूक्रेन से बाहर रख पाएंगे या रशिया का जो कंट्रोल है यूक्रेन पे उसको हम खत्म कर पाएंगे, कम कर पाएंगे, प्रोटेक्ट कर पाएंगे। यूएस और यूरोपियन यूनियन दोनों के लिए यूक्रेन एक इंपॉर्टेंट बफर है रशिया और यूरोपियन यूनियन के बीच में। और ब्रिटेन के साथ जो यूक्रेन की एक इंपॉर्टेंट डिफेंस डील हुई, जिसको पूरा यूरोपियन यूनियन ब्लॉक बैक कर रहा है और यूएस ब्लॉक बैक कर रहा है, उसके हिसाब से यूक्रेन का प्लान है नेवल बेसिस बनाने का ओचकीव और दूसरा बर्डियांस्क, और इस चीजों को लेके रशिया बिल्कुल खुश नहीं है। उसको लगता है कि इस तरीके से यूरोपियन यूनियन और अमेरिका की एंट्री हो जाएगी हमारे एकदम बॉर्डर्स पे। अच्छा, दोनों के ट्रुप्स अगर आप देखें कंपैरिजन में military strength point of view से, तो रशिया के पास 9 लाख से भी ज्यादा के आर्म्ड फोर्सेस हैं, वहीं यूक्रेन के पास सिर्फ 2,09,000। इसका मतलब एक यूक्रेनियन सोल्जर के लिए 4 रशियन सोल्जर्स अवेलेबल हैं। टेक्नोलॉजिकली रशियन मिलिट्री बहुत ज्यादा एडवांस है यूक्रेन के मुकाबले, लेकिन यूक्रेन को सपोर्ट मिल रहा है, चाहे ब्रिटेन हो, यूरोपियन यूनियन हो and United States of America हो। यह भी कहना है कि अगर मान लीजिए अटैक होता भी है तो रशिया के पास खुद के अलावा इनका एक बहुत इंपॉर्टेंट अलाय है जो है बेलारूस। एक तरफ नॉर्थ में और साउथ में क्रीमिया, जो रशिया ने अनेक्स किया था यूक्रेन से 2014 की कंफ्लिक्ट के दौरान। वहीं यूरोपियन यूनियन और यूएस का कहना है कि अगर रशिया इस वॉर को एस्केलेट करता है और अटैक करता है सच में यूक्रेन को, तो 2014 के क्रीमिया एनेक्सेशन के बाद जो हमने सैंक्शंस लगाए थे रशिया के ऊपर, हम उनको और कहीं ज्यादा टाइट कर देंगे। साथ ही साथ हाल ही में रशिया ने जो गैस पाइपलाइन बनाई है कि अपनी गैस को जर्मनी तक मैं सप्लाई कर सकूं, newly built Nord Stream 2 pipeline, उसकी पंपिंग को भी हम रोक देंगे ताकि रशिया की गैस यूरोप में सप्लाई ना हो सके और बहुत इकोनॉमिक नुकसान हो रशिया का। यह प्रेशर बिल्डिंग टैक्टिक्स के तौर पे देखी जा सकती है। 2014 में क्या हुआ था? 2014 में रशिया ने क्रीमिया को सीज कर लिया था यूक्रेन से, और यह पहली बार हुआ कि किसी यूरोपियन कंट्री को अनेक्स किया गया, उसकी टेरिटरी को अनेक्स किया गया किसी और कंट्री ने वर्ल्ड वॉर 2 के बाद। और इस साल ही टेंशंस फिर से बढ़ने लग गए थे 2021 में, लेकिन बाद में जब डिफ्यूज हुए टेंशंस तो 1 लाख से भी ज्यादा ट्रुप्स जो रशिया ने फिर से इकट्ठा करना शुरू कर दिया था यूक्रेन के बॉर्डर्स पे, उनको वापस पुल आउट कर लिया। लेकिन अब टेंशन फिर से वापस बिल्ड होने लगे हैं और 90,000 से भी ज्यादा troops already plus weaponry plus modern defence systems plus artillery plus tanks, ये सब भी अब बॉर्डर एरियाज में दिखना शुरू हो गए हैं। यूक्रेन और रशिया क्योंकि पहले USSR का पार्ट हुआ करते थे, चाहे कल्चर हो चाहे लैंग्वेज हो, इसके अलावा बहुत सारे डिफरेंट एरियाज में हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स से फैमिलियल लिंक्स, फैमिली जैसे लिंक्स, कनेक्टेड लिंक्स रहे हैं। और सोवियत यूनियन में Ukraine second most powerful Soviet republic हुआ करता था रशिया के बाद। स्ट्रेटेजिकली, इकोनॉमिकली, कल्चरली बहुत इंपॉर्टेंट रिपब्लिक हुआ करता था USSR का या सोवियत यूनियन का। जब से यूक्रेन स्प्लिट हुआ है सोवियत यूनियन से 91-92 में, तो रशिया और वेस्ट दोनों लगातार कोशिश कर रहे हैं कि कौन ज्यादा इंफ्लुएंस अपना कर पाएगा यूक्रेन को, ताकि जो बैलेंस ऑफ पावर है वो उनके फेवर में चली जाए।
मुझे उम्मीद है दोस्तों कि इस तरह का एस्केलेशन 2014 की तरह आगे नहीं बढ़ेगा। साथ ही साथ ऐसे मामलों में क्वेश्चन मार्क उठ जाता है बहुत सारे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस का और खास तौर से यूनाइटेड नेशंस का, कि चाहे येमन वॉर हो, जिसका हमने एक सेपरेट लेक्चर आपको डिटेल में डिलीवर किया है, पूरा आपको डिटेल में समझाया है किस तरीके से इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के इनएक्शन की वजह से या इनइफेक्टिवनेस की वजह से बहुत सारे एरियाज में लगातार वन साइडेड एस्केलेशंस होते चले आ रहे हैं, जिसकी वजह से अल्टीमेटली कौन सफर करता है? कॉमन मासेस। यहां पर भी उम्मीद है कि इस सिचुएशन को भी बातचीत के थ्रू डिफ्यूज कर लिया जाएगा। इसके अलावा यूनाइटेड नेशंस जैसे प्लेटफॉर्म्स को यूज किया जाएगा, मल्टीलैटरल प्लेटफॉर्म्स को यूज किया जाएगा, ताकि बातचीत से इन इश्यूज का सोल्यूशन निकाला जा सके। लेकिन हमें यह भी ध्यान रखना होगा कि कोई भी इंस्टीट्यूशन उतना ही पावरफुल, उतना ही इफेक्टिव होता है जितना उसके मेंबर्स उसको इफेक्टिव होने देते हैं। इस वजह से बार-बार इस चीज की डिमांड उठती है कि टाइम आ गया है कि यूनाइटेड नेशंस को अब मेजरली रिफॉर्म किया ही जाना चाहिए। खासतौर से वीटो की जो ये पावर है कि जब भी इन पांचों विल्डिंग पावर्स का कोई भी इंटरेस्ट हर्ट होता है उसको इमीडिएटली वीटो कर देते हैं, फिर चाहे ग्लोबल ओपिनियन किसी भी डायरेक्शन में हो। ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर के कॉन्टेक्स्ट में जो बिल्ड किया गया था इंस्टीट्यूशन, कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि अब पुराना होता दिखाई दे रहा है, ऑब्सलीट होता हुआ दिखाई दे रहा है। और इसमें जो नए ग्लोबल पावर्स हैं, चाहे वो इंडिया हो, जर्मनी हो, जापान हो, इनको भी मेजर स्टेक होल्डर के तौर पे इस पूरे इंस्टीट्यूशन को रिफॉर्म करके एक नया प्लेस देना चाहिए, ताकि ऐसे कॉम्प्लेक्स इश्यूज को पूरा वर्ल्ड ऑर्डर मिलके टाइम बाउंड तरीके से बिना किसी कन्फ्रंटेशन के डिसॉल्व कर सके। स्टे ट्यून्ड। जय हिंद, जय भारत।